स्वागत है आपका Technical Dilshad यूट्यूब चैनल में और आज इस video में आपको ये बताऊंगा play store का account kaise banate हैं, वो भी 2024 में नए तरीके से। बस आपको इस video को last तक हमारे साथ देखते रहना है और आप आसानी से play store ki id बना सकते हैं। तो play store ki id बनाने के लिए आपको सबसे पहले play store को एक बार ओपन करना है और यहाँ पर play store ओपन करने के बाद फर्स्ट टाइम आपको साइन इन का ऑप्शन आता है, लेकिन मैंने पहले ही play store में लॉगिन कर रखा है, इसलिए मेरे पास यहाँ पर play store ओपन हो चुका है। अब हमें play store में new id बनानी है, तो इसके लिए हम यहाँ पर सबसे पहले प्रोफाइल पर टच करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर इस एरो पर टच करेंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऐड अनदर अकाउंट का फीचर दिया गया है, आपको यहाँ पर टच करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर गूगल पर टच करना है। गूगल पर टच करने के बाद यहाँ पर कुछ समय का टाइम लेगा और आपका जो फिंगरप्रिंट है वो भी यहाँ पर वेरीफाई हो सकता है। तो हमने यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट वेरीफाई कर दिया है। अब यहाँ पर चेक इन्फो में थोड़ा सा समय लग सकता है। play store में new id बनाने के लिए अब आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर टच करना है। क्रिएट अकाउंट पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर फॉर my personal use पर टच करना है। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है और आपको यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम डालना है। मैं यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम डाल लेता हूँ और लास्ट नेम ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे रहने दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम अब नेक्स्ट पर टच कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थडे और जेंडर सेट करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर टच करना है। डेट ऑफ बर्थडे और जेंडर यहाँ पर सेट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर टच करना है। अब आपके सामने यहाँ पर अलग-अलग ईमेल आईडी आ जाएंगी जो हमें सजेस्ट की गई है, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट आईडी ये है, सेकंड आईडी ये है। और अगर हम अपने नाम से आईडी क्रिएट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर create your own Gmail address पर टच करेंगे। तो मैं यहाँ पर अभी के लिए इनमें से जो सबसे ऊपर वाली आईडी है इसे ही रहने देता हूँ, या फिर आप ईमेल आईडी की जगह अपना मोबाइल नंबर भी यूज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ये आईडी सिलेक्ट कर दी है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर टच करना है और नेक्स्ट पर टच करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक नया पासवर्ड क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से अपना एक नया पासवर्ड क्रिएट कर देता हूँ। अब मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर टच करना है। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर यस I am इन पर टच करना है और हमारी जो आईडी है वो हमारे सामने यहाँ पर शो हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पर टच करना है। नेक्स्ट पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर privacy and terms and condition को पढ़ लेना है। सबसे नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर अब I agree पर टच करना है। अब हमारी जो गूगल आईडी है वो बन चुकी है। हम यहाँ से अब बैक करते हैं तो यहाँ पर अब हम दोबारा अपनी प्रोफाइल पर टच करते हैं और यहाँ पर इस एरो पर टच करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं जो हमने new id बनाई थी वो यहाँ पर शो हो चुकी है, D twenty five four seven five one three. हम यहाँ पर टच करने के बाद इस आईडी को play store में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं अब हमने new id से play store में लॉगिन कर रखा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारी new id थी उसी से ही हम अब play store में लॉगिन है। इस तरह आप नए तरीके से 2024 में play store की new id बना सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो video को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल Technical Dilshad को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।